एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम करेंगे 26 और 27 जुलाई के CurrentAffairs. इंपॉर्टेंट जो चीज़ें होंगी हम कोशिश करते हैं 10 से 11 मिनट में मैं आपको सारा बता दूं, और ये हम साथ साथ पैरेलली चलाते हैं ताकि आपको एग्जाम में एक बर्डन ना बने। दूसरी चीज़ आपको बता दूं, आपको आज ही 5 लेक्चर्स मिल चुके हैं एमसीक्यू बेस्ड, अ, आपके केमिस्ट्री सेक्शन से, और इसी के साथ आपका केमिस्ट्री पार्ट खत्म हो चुका है। तो ये आपको बता दूं, ये आप लोग जाके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज जो हम करंट अफेयर करेंगे इसमें थोड़े से चेंजेस हमने किए हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि आप इस तरीके से पढ़ना पसंद करेंगे या जो हम पहले पढ़ते थे उस तरीके से। तो आपके जो भी वी-, अ, फीडबैक होंगे हम उस पर आगे काम करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला मैं आपको बताता हूँ, डीएसटी ने लॉन्च किया है एक 15 करोड़ रुपए का फंड। किसको सपोर्ट करने के लिए? वो फंड है आपका इंडिया और रशिया जो कोलैबोरेशंस करती हैं joint R and D and cross country technology adaptation को। तो ये जो 15 करोड़ रुपए का फंड है, सबसे पहली चीज़ आपको बताना चाहिए डीएसटी क्या है आपका। डीएसटी है आपका department of science and technology. तो इन्होंने किया है department of science and technology किस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, तो ये आपके लिए इजी होगा, ministry of science and technology के अंडर आता है। एग्जाम में क्या पूछा जाता है अब इसमें से, एग्जाम में पूछा जाएगा आपको कि कितने अमाउंट का आपके साथ ये किया है एग्रीमेंट रशिया और इंडिया ने। दूसरी चीज़ आपसे ये पूछी जा सकती है कि डीएसटी ने 15 करोड़ रुपए का किस कंट्री के साथ टाई अप किया है या फंड जो है वो ज्वाइंट स्टार्ट किया है, तो ये आपको रशिया भी याद रखना है। इस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। रशिया के बारे में आपको पता है व्लादिमीर पुतिन जो है वो आपके इस समय पुतिन जो है वो इस समय रशिया के प्रेसिडेंट हैं। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है। इंडिया ने एक्सटेंड किया है medical assistant worth rupees, worth US dollar 1 million. किसे किया है, इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये किया है आपका नॉर्थ कोरिया को। किसके अंडर किया है, ये किया है W H O anti turbo, tuberculosis programme के तहत। एग्जाम में वापस से आपसे क्वेश्चन इस पे बहुत ही आसानी से बन सकता है। आपसे पूछा जा सकता है इंडिया ने किसे एक्सटेंड किया है मेडिकल असिस्टेंस, तो वो है आपका नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया को 1 मिलियन यूएस डॉलर की दी है। अब ये भी पूछा जा सकता है कि किस प्रोग्राम के अंडर ये चीज़ दी है, तो ये दी है एंटी टीबी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। करेंसी क्या है, अगर आपसे नॉर्थ कोरिया की पूछी जाए तो वो है आपकी वॉन, अगर साउथ कोरिया की पूछी जाए तो वो भी आपकी वॉन ही है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ बात करते हैं हम नेक्स्ट की। गवर्नमेंट ने अभी इम्पोज की है restrictions on public procurement from country sharing land border with India by amending G F R 2017।
अब ये क्या है, इसको हम थोड़ा सा डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए कि जीएफआर है क्या। जीएफआर आपका बेसिक है जनरल फाइनेंस रूल्स। तो आपसे अब एग्जाम में मैं बताऊंगा कि किस तरह के क्वेश्चन आना स्टार्ट हुए हैं आजकल। आपसे एग्जाम में ये नहीं पूछा जाएगा, आपसे बस ये पूछा जाएगा, आपको ये पूरा स्टेटमेंट दी होगी और पूछा जाएगा कि किस रूल के को अमेंड किया गया है। तो वो किया है आपका rule number 144 of general finance rules 2017, इसे अमेंड किया गया है और इसका एंटाइटल क्या दिया कर दिया गया है, fundamental principles of public buying. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि ऐसा स्टेप क्यों किया गया है। तो ये स्टेप उठाया गया है जितने भी आपके डिफेंस और नेशनल सिक्योरिटी को के चीज़ें हैं उसे मजबूत करने के लिए। और इसी के साथ साथ ये आपको पता हो, अगर पूछा जाए ज़्यादा डिटेल में इतने में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये किस प्रोविज़न या किस आर्टिकल के तहत आता है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया कि में। तो ये है आपका आर्टिकल 257(1, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं आपसे तो नेक्स्ट है पहली दुनिया की इंडिया ने में बनी हुई electrified rail tunnel capable to run double stack containers. तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाएगा कि पहली कहाँ पे है, तो ये है आपकी इंडिया में डबल स्टैक इलेक्ट्रिक टनल बनाई गई है। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज की अगर बात करें तो कौन है, वो हैं आपके पीयूष गोयल जी। पीयूष गोयल जी के साथ साथ अगर आपसे बात की जाए कि रेलवे डिपार्टमेंट का इस समय बोर्ड का कौन चेयरमैन है, तो वो हैं आपके वी के यादव जी। तो ये आपको छोटी छोटी चीज़ें पता होनी चाहिए। ये पहली बार बनी है, कितनी इसकी लेंथ होगी, तो इसकी लेंथ होगी आपकी एक किलोमीटर। तो ये वर्ल्ड की पहली इलेक्ट्रीफाइड रेल टनल होगी जो डबल स्टैक कंटेनर्स के साथ काम करेगी, जो इसमें फिट होंगे डबल स्टैक कंटेनर्स। तो ये आपका पहला होगा। कहाँ पे होगी ये, अब आपसे अगर ये पूछा जाए तो ये होगी आपकी हरियाणा में। एग्जाम में आपसे ये भी चीज़ें पूछी जा सकती है। हरियाणा में कहाँ पे होगी, तो हरियाणा में होगी सोहना के पास। तो ये आपको पता होना चाहिए, अरावली माउंटेन्स के पास है। ये जो टनल है ये कंप्लीट हुई है 24 जुलाई 2020 को, और ये प्रोजेक्टेड जो है आपका, इसका जो एक्सपेक्टेड था तो ये 12 महीने अभी इसको डेट थी और जल्दी कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आपके लिए मैं बता दूं, हैदराबाद का रैंक आया है सिक्सटीन्थ। किस में आया है ये rank sixteenth world most surveilled cities में। अब यहाँ पे क्या है चीज़ कि किस जगह पे कितने सीसीटीवी कैमरास, इसमें बहुत सारी चीज़ें थी। सीसीटीवी सर्वेलेंस को अगर हम बात करें तो एक क्राइटेरिया था, तो इसमें हैदराबाद का रैंक आया है सिक्सटीन। वर्ल्ड की 150 मेजर सिटीज़ में से। और अगर हम बात करें टॉप किसने किया है तो वो किया है ताइयान ने। वो कहाँ पे है? वो है आपकी चाइना में। चाइना की आपको बात बता दूँ, मैक्सिमम सिटीज़ जो हैं वो आपकी चाइना की ही टॉप में है। इंडिया की तरफ से अगर एक हैदराबाद का रैंक सिक्सटीन्थ है, अगर मैं और रैंक की बात करूं आपसे तो चेन्नई का रैंक है आपका ट्वेंटी फर्स्ट, दिल्ली का रैंक है आपका थर्टी थर्ड, क्योंकि आपने देखा होगा दिल्ली में भी बहुत ज़्यादा कैमरास लगे हैं। तो ये आपको बता दूं टॉप फिफ्टी में भी ये है, इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। और अगर हम बात करें most populated cities in the world की, तो उसमें दिल्ली का रैंक सेकंड है और टोक्यो टॉप पे आया है। तो ये आपको ये भी पता होना चाहिए। अगर हम इस लिस्ट की बात करें, अगर ये पॉपुलेटेड सिटीज़ के अकॉर्डिंग बात करते हैं नेक्स्ट, तो नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, इंडिया का रैंक आया है third in gaining forest area in world, global employment in forestry led by India. तो ये इंपॉर्टेंट है, एफ ए ओ ने दिया है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है ये। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका? इसका हेडक्वार्टर है आपका इटली में। इंडिया का रैंक आया है थर्ड, जिसने फॉरेस्ट एरिया गेन किया है, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं आपसे इंपॉर्टेंट CurrentAffairs की, आरबीआई ने साइन किया है 400 मिलियन डॉलर का currency swap. Currency swap facility क्या होती है, इसको मैं आपको एक अलग से वीडियो में पूरा एक्सप्लेन करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप कल को इंटरव्यू देने जाएंगे आपसे पूछा जा सकता है। फिलहाल के लिए आपको क्या पता होना चाहिए कि आरबीआई ने कितने डॉलर का साइन किया है किस कंट्री के साथ, तो वो 400 मिलियन का साइन किया है श्रीलंका के साथ। नेक्स्ट की अगर अब हम बात करें तो ग्रॉस एनपीए, एनपीए क्या होता है? ये होता है आपके नॉन परफॉर्मिंग एसेट। ये बैंक के कहा गया है राइज करेंगे 12.5% से कब तक? मार्च 2021 तक। ये जो जितने एनपीए जा रहे हैं वो 12.5% बढ़ जाएंगे। ये कहा किसने? ये खुद आरबीआई की ही फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट ने कहा है। आपने देखा है कोविड नाइन्टीन की वजह से भी बहुत ज़्यादा लोन दिए हैं। अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए सिंपल, आरबीआई में कितने गवर्नर होते हैं और कितने डेप्यूटी गवर्नर होते हैं, तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। आरबीआई में गवर्नर जो है वो एक ही होते हैं, इस समय हैं आपके शक्तिकांत दास। और डेप्यूटी गवर्नर कितने होते हैं? वो होते हैं चार। कौन है वो? एक है आपके बीपी कनुंगो, महेश कुमार जैन और तीसरे हैं आपके एमडी पात्रा जी, और फोर्थ अभी अपॉइंटेड नहीं है। तो ये आपको तीन याद रखने हैं। Exams में आपको ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इंटरव्यूज में आजकल ये डायरेक्ट पूछा जाता है। इसी के साथ नेक्स्ट की बात करूं तो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड आपको पता है वर्ल्ड की second most valuable energy company बन गई है। इन्होंने ओवरटेक कर दिया है एक्सॉन मोबाइल को। रिलायंस पहले भी न्यूज़ में थी, क्यों न्यूज़ में थी? मुकेश अंबानी इसके मालिक हैं, आपको पता है। और मुकेश अंबानी का रैंक ब्लूमबर्ग में आया है फिफ्थ, और बाकी ब्लूमबर्ग में आया है सिक्स और बाकी दो और आई है, एक नोमुरा दो और आई है फोर्ब्स की तरफ से आई है और एक और आई है, उसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, उनमें इनकी रैंकिंग है फिफ्थ वर्ल्ड रिचेस्ट पर्सन्स में। और अगर हम बात करें टॉप की तो वो है आपके जेफ बेजोस जी, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं आपसे तो लेट अर्नब चौधरी को ऑनर किया गया है लेजेंड ऑफ एनिमेशन अवार्ड 2020 से। पहली चीज़ आपको यहाँ पे बता दूं, अर्नब चौधरी बहुत ही बड़े एनिमेटर थे, इन्होंने बहुत सारी चीज़ें की हैं, जिसमें अगर मैं आपको थोड़ी सी बता दूं तो इन्होंने एनिमेशन इट इज़ द इन्होंने बेसिकली बहुत ही इनकी जो मूवी थी अर्जुन द वॉरियर प्रिंस, वो इंडिया की आज तक की ओनली एनिमेशन एंट्री है जो ऑस्कर अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट हुई थी। तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत ही थे। और इसी के साथ साथ इन्होंने टून्स नेटवर्क या टून्स पे भी मल्टीपल लेवल्स में काम किया है, तो बहुत ही मशहूर थे अर्नब चौधरी, पता होना चाहिए नाम। इन्हें अवार्ड मिला है लेजेंड ऑफ एनिमेशन अवार्ड 2020 का। इसी के साथ अगर मैं बात करूं आपसे नेक्स्ट एमएचआरडी, आपको बताना है कि इस, इनके मिनिस्टर कौन है, मैं ऑलमोस्ट हर वीडियो में आपको बताता हूँ। उन्होंने क्या किया है, पैनल एक सेटअप किया है under the chairmanship of DP Singh. अब आपको इनका नाम याद रखना है, to form guidelines to encourage student to study in India. तो ये आपको पता होना चाहिए। पहली चीज़ आपसे पूछा जा सकता है अगर एमएचआरडी मिनिस्ट्री ने पैनल सेटअप किया है किस डीपी सिंह के चेयरमैनशिप के अंडर, किसके लिए किया है, to encourage student to study in India. एक आपका एमसीक्यू ये बन सकता है। दूसरा आपसे डायरेक्ट ये पूछा जा सकता है कि किसे बनाया गया है, तो वो है आपके डीपी सिंह। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं आपसे तो इंडिया ने 2018 एशियन गेम्स गेम्स में मिक्स रिले में मेडल जीता था सिल्वर, जिसे अपग्रेड करके गोल्ड कर दिया गया है। क्यों? क्योंकि जो अवार्ड जीता था वो जीता था बहरीन ने, बहरीन को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है वहां पे। तो अब जो एशियन गेम्स हुई थी 2018 की, उसमें इंडिया की जो टीम थी मिक्स रिले की, उसका मेडल गोल्ड हो गया है। तो ये आपको पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं आपके अपने यहाँ पे आपके जो स्टेट के इंपॉर्टेंट CurrentAffairs हैं उसमें से लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है हमारे जीसी मुर्मू, उन्होंने अनाउंस किया है क्या, मैक एडमिनिस्ट्रेशन। तो ये क्या है, तो ये प्रोग्राम आपका होगा for improvement road across J and K. Road across J and K आपके सामने है, किस तरह से चीज़ें बन रही है और किस तरह से चीज़ें चल रही हैं। इसी के साथ अगर मैं नेक्स्ट की बात करूं तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ये है I I M Kozhikode. Kozhikode कहाँ पे है, अब आपको ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। तो इन्होंने क्या किया है, इन्होंने स्टार्टअप डेवलप वेयरेबल डिवाइस क्या एक बनाया है इस जिसका नाम है आपका वैली बैंड। ये क्या होगा, ये आपके सोशल डिस्टेंसिंग के नॉर्म जब आप फॉलो नहीं करेंगे तो ये अपने आप वाइब्रेट करेगा और आपको एक अलर्ट का मैसेज देगा, जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 26 और 27 जुलाई के। जल्दी हम मिलेंगे 28 और 29 के करंट अफेयर के साथ, और जिस दिन हमारा ये वीक ख़त्म हो जाएगा तो हम लेंगे टेस्ट। आप लोगों को पता है किस तरह से होता है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। अगर आपको इस तरीके से पढ़ना पसंद आया होगा तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख के बता दें। अगर आपको पुराने पीडीएफ फॉर्म में पढ़ना पसंद आएगा आया है तो आप उस तरीके से बता दें, हम दोनों तरीकों से आपकी हेल्प कर देंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं आप लोगों से कल नए लेक्चर के साथ। Okay guys.